हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि pseudogynecomastia और gynecomastia does it make a difference. Friends, मेरे पास बहुत सारी क्वेरीज आती रहती हैं जिसमें सबसे जो कॉमनेस्ट क्वेरी है वो ये है uh, कि मुझे पिक्चर भेजी जाती है, पेशेंट अपना पिक्चर्स भेजते हैं या डिस्कस करते हैं और मुझसे एक सवाल पूछा जाता है कि डॉक्टर साहब आप पिक्चर देख के बता दीजिए कि मुझे gynecomastia है या pseudogynecomastia है। अगर आप थ्योरेटिकली पूछें, आप मुझसे पूछें कि क्या फ़र्क है, तो मैं ये बताता हूँ कि pseudogynecomastia में सिर्फ फैट की डिपोजिशन होती है, आपको कोई ग्लैंड नहीं है, सिर्फ आपका फैट बढ़ गया है, फैट चेस्ट में ज़्यादा बढ़ गया है और आप उसको एक्सरसाइज के द्वारा उसको कम कर सकते हैं। लेकिन पेशेंट बहुत परेशान रहते हैं, उनको समझ नहीं आ रहा होता कि ये फैट ही सिर्फ बढ़ा है या ग्लैंड ही सारा बढ़ा है। मेरा आंसर इसके अंदर है कि अगर आपको pseudogynecomastia है या gynecomastia है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपको फ़र्क इस बात से पड़ना चाहिए कि आपको जो चेस्ट की जो एबनॉर्मल ग्रोथ हुई है, जो भी आपकी चेस्ट की जो अभी शेप है, पहली बात क्या वो फीमेल लाइक है, और अगर वो फीमेल लाइक शेप है तो क्या आपको वो परेशान कर रही है, आपको वो शेप डिस्टर्ब करती है? क्या आपको ऐसा लगता है कि आप अंडर कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं? आपको लगता है कि आप टी शर्ट नहीं पहन पा रहे हैं टाइट? आपको ऐसा लगता है कि आप जिम नहीं जा पा रहे हैं? आपको ऐसा लगता है कि आप बीच में नहीं जा पा रहे हैं? आपको लगता है कि आपकी वो स्टडीज़ में डिस्टर्ब कर रही है, या आपको लगता है कि आप फीमेल से इंटरेक्ट नहीं कर पा रहे हैं? ये सब चीज़ें अगर आपको प्रॉब्लम करती हैं तो चाहे वो gynecomastia हो या pseudogynecomastia, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? आपको उसके लिए कुछ करना चाहिए। आपके लिए उसके लिए क्या कर सकते हैं? अगर आपको लगता है कि आपको pseudogynecomastia है तो अपने आप को एक ट्रायल दें। एक ट्रायल क्या दें कि अपने सिक्स मंथ्स के लिए अपने आप को कमिट कर लें कि मैं सिक्स मंथ के अंदर अपना ओवरऑल बॉडी वेट कम करूंगा। सिर्फ चेस्ट फैट करने के लिए आप स्पॉट रिडक्शन कुछ नहीं कर सकते। आपको लगे कि मैं सिर्फ पुशअप्स कर लूंगा और मेरे चेस्ट से फैट चला जाएगा, तो ऐसा, I am sorry, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको ना ओवरऑल वेट रिडक्शन करना पड़ेगा। मतलब आप कुछ ऐसा नहीं कि आप आ, सिर्फ चेस्ट की एक्सरसाइज कर लें, आपको ओवरऑल एरोबिक एक्सरसाइजेज और डाइट को फॉलो करना पड़ेगा और अपने आप को एक सिक्स मंथ का ट्रायल दें कि मैं सिक्स मंथ तक ये सब चीज़ें करूंगा और उसके बाद आप देखिए कि कैसा रहता है। अगर आप सिक्स मंथ के अंदर अगर आपका वेट रिडक्शन के कारण आपका चेस्ट से फैट जाना होगा तो वो सब कुछ चला जाएगा और आपको उसके बाद कुछ भी चिंता करने की जरूरत नहीं, आपको किसी डॉक्टर से कंसल्ट करने की जरूरत नहीं है। लेकिन आपको अगर आपको सिक्स मंथ्स के बाद भी लगता है कि आपकी चेस्ट की शेप वैसे ही है, आपको अभी भी आपको लगता है आप कपड़े नहीं पहन पाएंगे टाइट, अभी भी आपको कॉन्फिडेंट नहीं फील हो रहा, तो डेफिनेटली आप इस क्वेश्चन को भूल जाइए और आप सीधा सीधा जाके अपने आसपास जो भी कोई प्लास्टिक सर्जन है उससे कंसल्ट कीजिए और वो आपको बताएंगे इसके लिए क्या करना है। हो सकता है कि आपको सिक्स मंथ्स के बाद भी gynecomastia ना हो, सिक्स मंथ के बाद भी pseudogynecomastia हो, लेकिन क्योंकि आप सिक्स मंथ तक उसको टैकल नहीं कर पा रहे हैं तो आपको एक प्रोफेशनल हेल्प चाहिए। और pseudogynecomastia के अंदर भी दोस्तों अगर आप अगर आप खुद से अपना फैट रिडक्शन नहीं कर पा रहे तो इसके लिए हम आपकी हेल्प के लिए हम आराम से एक सिंपल सा प्रोसीजर है जिसका नाम है लाइपोसक्शन। हम वो लाइपोसक्शन करके आपकी चेस्ट को एक फ्लैट कर सकते हैं, बिल्कुल आपकी चेस्ट को एक मैनली लुक देते हैं। इसमें मोटा क्वेश्चन ये है कि आपकी चेस्ट जो फीमेल लाइक है उसको हमें मेल लाइक करना है। इसमें क्वेश्चन ये नहीं है कि आपको gynecomastia है या आपको pseudogynecomastia है। तो उस चीज़ के लिए आप प्लीज़ पहले अपने आपको ट्रायल दीजिए सिक्स मंथ का। अगर आपको लगता है कि pseudogynecomastia है और वो नहीं सेटल होता तो आप किसी भी प्लास्टिक सर्जन से जाके कंसल्ट कीजिए, वो लाइपोसक्शन करके आपको हेल्प कर सकते हैं।
अब दूसरे कैटेगरी ऑफ पेशेंट है जो सिक्स मंथ्स के लिए इनको लग रहा है कि gynecomastia है और सिक्स मंथ्स के बाद अगर उनको डेफिनेटली gynecomastia है तो अगर वेट भी रिडक्शन करते हैं तो उनको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, उनको ग्लैंड वही प्रोमिनेंट रहने वाला है, फैट भी दिखने वाला है। तो ये कैंडिडेट, ये वाले पेशेंट तो सर्जरी के कैंडिडेट हैं, इनको तो इन एनी केस सर्जरी करवानी ही करवानी है। तो ये मोस्ट कॉमनेस्ट क्वेश्चन है जो मेरे पास हमेशा आता है, जो हमेशा पेशेंट ये जानना चाहते हैं कि pseudogynecomastia है और gynecomastia है। तो मेरा आंसर ये है कि इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको जो भी है, आपकी चेस्ट में एक प्रॉब्लम है, एक चेस्ट में एक कॉस्मेटिक डिफॉर्मिटी है, हमें उसका आंसर ढूंढना है, हमें उसके कंपैरिजन या उसका डायग्नोसिस जानने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, वो आपको भी नहीं होना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये था इस वीडियो के बारे में कि आपको gynecomastia है या pseudogynecomastia है, इससे कोई फर्क पड़ता है कि नहीं, does it make any difference. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पे gynecomastia और कॉस्मेटिक्स से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियो दी गई हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। और इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप नीचे दिए गए नंबर पे हमें WhatsApp कर सकते हैं या हमें रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, हम आपको कॉल बैक कर सकते हैं या आपको एक वीडियो कंसल्ट दे सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, नमस्कार।